लेक्चर नंबर सिक्स, सबक नंबर दो, एक मेले का आँखों देखा हाल। बच्चों, आज हम इस सबक के अल्फाज मायने करेंगे। आप अपने कॉपीज़ के पेज बिल्कुल इसी तरह से प्लान कर लें जिस तरह से आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। बच्चों, कॉपी वर्क जो है वो आप मार्कर और पेन के साथ करेंगे, ठीक है? Now plan your page. First word है हमारा मिलाप। फर्स्ट वर्ड है मिलाप, इसका मायने है मिलना। मिलाप, मिलना। सेकंड वर्ड है हमारा इज्तमा। इज्तमा, इसका मायने है मजमा या इकट्ठा होना। मजमा या इकट्ठा होना। थर्ड वर्ड है हमारा सकाफ़त। सकाफ़त, इसका मायने है किसी तबके की तहज़ीब। किसी तबके की तहज़ीब। नंबर फोर वर्ड है हमारा तफरीह। तफरीह मायनी है इसका दिल बहलाना। दिल बहलाना। नंबर फाइव वर्ड है हमारा इनकाद। इनकाद, इसका मायनी है मुनक्किद होना। मुनक्किद होना। नंबर सिक्स वर्ड is गहमा गहमी। गहमा गहमी मायनी है रौनक या चहल पहल। रौनक या चहल पहल। नंबर सेवन वर्ड is आसार। आसार मायनी है निशानियाँ या अलामात। निशानियाँ या अलामात। नंबर एट वर्ड is महजूज़ होना। महजूज़ होना, इसका मायनी है खुश होना। महजूज़ होना, खुश होना। बच्चों, ये आपके अल्फाज मायनी है, आपने इसको याद करके अपनी रफ रफ कॉपी पर जो है वो इसकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है? इसके साथ मैं आपको इमला के वर्ड्स जो हैं वो रिवाइज़ करवा रही हूँ, आप मेरे साथ इसकी दोहराई कर लें। इनको याद करके आपने अपनी कॉपीज़ पर प्रैक्टिस करनी है। इमला का पहला लफ्ज़ है मिलाप। मिलाप। सेकंड वर्ड is इज्तमा। इज्तमा। थर्ड वर्ड है गर्दिश। गर्दिश। नंबर फोर वर्ड is तफरीह। तफरीह। फाइव वर्ड इनकाद। इनकाद। नंबर सिक्स वर्ड is ठेले। नंबर सिक्स वर्ड is ठेले। नंबर सेवन वर्ड is हद्दे निगाह। हद्दे निगाह। एट वर्ड is गहमा गहमी। गहमा गहमी। नंबर नाइन वर्ड is आफाक। आफाक।
टेन वर्ड is नमूदार नमूदार। इलेवन वर्ड is आसार आसार। नंबर ट्वेल्व वर्ड is निज़ारे निज़ारे। बच्चों, ये आपके इमला के वर्ड हैं। आप लोगों ने इसको अच्छी तरह से याद करके इसकी रफ़ कॉपी पर प्रैक्टिस करनी है और अपनी अम्मी और बाजी की मदद से इसको कॉपीज़ पर लिखना है। ठीक है बच्चों, ये आज तक आपका काम है, इसको याद करके अच्छी तरह से इसको लिख लीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।